वो तो गाइस कैसे हैं आप सब, मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं subham gamer. तो गाइस आज हम लोग बात करेंगे zero point nine point zero update में कुछ ऐसे फीचर्स और विजुअल इफेक्ट के बारे में जो शायद आपको उसके बारे में पता नहीं हो सकता है, क्योंकि जब भी कुछ एक अच्छा अपडेट या बड़ा अपडेट आता है तो उसमें जो मेन मेन चीज़ होते हैं वही हाईलाइट करते हैं, पर उसके साथ ऐसे बहुत सारे फीचर्स और विजुअल इफेक्ट होते हैं जो शायद आप मिस कर सकते हो। तो ये वीडियो में मैं आपको ऐसे दस फीचर्स बताऊंगा जो शायद आपको नहीं पता हो सकता है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं नंबर वन से, जो है quick scope मोड। इसमें क्या है, सोचो आप कभी कभी क्या होता है, हम लोग एक गन लेते हैं, उसमें सोचो हम लोग रेड डॉट लगाए रखे तो हमें इंस्टेंटली उसमें फोर एक्स लगाना पड़ता है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बैग में जाते हैं, फिर वो फोर एक्स हमें ढूंढना पड़ता है कहाँ होता है भीड़ में, फिर हम लोग उसको अपना उंगली से स्वाइप करके एक्सचेंज करते हैं, तब वो जाके स्कोप एक्सचेंज हो जाता है। बट ये नए फीचर के साथ अगर आप लोग देखोगे, जहाँ पे हम लोग का स्कोप बटन होता है जिसे हम लोग स्कोप इन करते हैं, उसके ऊपर एक स्कोप का आइकन आया है जहाँ पे स्कोप लिखा हुआ है। अगर आप उसको वहाँ पर क्लिक करोगे और आपके हाथ में जो भी गन होगा, अगर आप लोग दौड़ते रहो या अगर आप लोग प्रोन हो, अगर आप सांप हो, तो आप लोग इंस्टेंटली वहाँ से अपना स्कोप को चेंज कर सकते हो। पर वो स्कोप आपके बैग में होना चाहिए जो आप लोग चेंज कर रहे हो, नहीं तो फिर नहीं होगा, ऑफकोर्स की बात है। तो ये फीचर्स बहुत अच्छा है क्योंकि हीट ऑफ the moment या फिर जब भी पैनिक मोमेंट होता है वहाँ पे आप लोग इंस्टेंटली चेंज कर सकते हो, नहीं तो बैग में जाते हो तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। अगर आपको ये मोड को ऑन करना है तो यहाँ पे क्या, अगर आप लोग सेटिंग्स में जाते हो, बेसिक सेटिंग में, यहाँ पे एकदम फर्स्ट में आपको ऑप्शन मिलता है quick scope स्विच। तो यहाँ पे ये डिसेबल रहता है, आपको इसको इनेबल करना पड़ता है। इसमें कुछ बग्स भी है, वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे पबजी के तरफ से, बहुत जल्द। तो गाइस अब हम लोग चलते हैं सेकंड न्यू फीचर की तरफ, जो है ग्राफिक्स में एक नया स्टाइल आया है जिसे हम लोग कहते हैं मूवी। तो ये अपडेट में एक नया स्टाइल आपको देखने को मिलेगा जिसको हम लोग कहते हैं मूवी। अगर आप ये ग्राफिक्स को ऑन कर देते हो तो आपका जो स्क्रीन है कुछ इस तरह दिखेगा। बहुत लोग को ये प्रीफर नहीं करेगा क्योंकि वो आप लोग कलरफुल यूज़ करते हो, मैं खुद कलरफुल यूज़ करता हूँ तो मुझे मूवी कुछ अजीब सा है, क्योंकि अगर हम लोग अपना कलरफुल लगाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे एक कंपेरिजन कंपेरिजन भी हो जाएगा, मैं यहाँ पे कलरफुल एक्टिवेट किया, देखो यार ग्राफिक ही चेंज होता है, मतलब कलरफुल कलरफुल है, इसमें पता चलता है असली पबजी का औकात। तो हम लोग चलते हैं अपने थर्ड फीचर की ओर, जो है radio and brakes features add हुआ है पबजी में। अगर आप लोग सेटिंग्स में जाते हो, व्हीकल्स ऑप्शन में जाते हो, तो नीचे देखोगे तो म्यूजिक उसको डिसेबल या फिर इनेबल कर सकते हो। उसको अगर आप लोग इनेबल करते हो तो आप जब भी गाड़ी चलाओगे तो एक रेडियो बजेगा जो बहुत अच्छा है, प्लेजेंट लगता है गाड़ी चलाने में। अगर आप लोग एक और चीज़ देखोगे, जब आप लोग गाड़ी चलाते हो तो एक क्या होता था, बैक जिससे हम लोग गाड़ी को रिवर्स कर सकते थे उससे हम लोग को ब्रेक लगाना पड़ता था, वो अभी भी ब्रेक का ही काम करता है। बट यहाँ पे हमें एक और ऑप्शन मिलता है हैंड ब्रेक का, जिससे हम लोग कुछ कुछ ड्रिफ्ट या फिर कुछ स्टंट वगैरह कर सकते हैं हैंड ब्रेक से, जो भी एक बहुत अच्छा फीचर है। तो गाइस हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की ओर, जो है मैच मेकिंग के रिलेटेड। यहाँ अगर आप लोग देखोगे तो अगर आप लोग जहाँ पे मैच मेकिंग करते हो वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, एडिशनल ऑप्शन, जहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो अपना लैंग्वेज, जो आप उस जो लैंग्वेज में आप लोग बात करते हो। तो इससे क्या होगा, जब भी आप लोग मैच स्टार्ट करोगे और जो बंदे रैंडमली आएंगे वो आपके ही लैंग्वेज में जो आपने सेलेक्ट करके रखा है वही लैंग्वेज वो लोग बात करेंगे। तो उससे क्या होगा, आपका कम्युनिकेशन प्रॉब्लम नहीं होगा और आप लोग अच्छा से गेम प्ले का एंजॉय कर पाओगे। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है। तो गाइज अब हम लोग चलते हैं अपने पांचवें फीचर की और, जो है गाइज आप लोग को मैं बताता हूँ, जैसे कि घर होते हैं उसमें डोर्स होते हैं, वो डोर्स अगर बंद रहते हैं तो उसमें हम लोग अगर ग्रेनेड फेंक ले, कुछ भी फेंक ले, तो वो डोर टूटता नहीं था पहले। पर ये अपडेट के बाद जो भी डोर वुडन का डोर है, जो वाइट कलर के वुडन डोर होते हैं, अगर आप लोग मोलोटोव कॉकटेल लेके वो डोर के ऊपर फेंक देते हो तो वो डोर टूट कर वो घर के अंदर जाके पूरा आग आग हो जाता है, मोलोटोव कॉकटेल का पूरा आग लग जाता है। तो इससे क्या होगा, जब भी गेट बंद रहेगा और अगर बंदे उसके अंदर है तो आप लोग फेंक सकते हो, वुडन डोर टूट जाएगा और वो बंदे को आग लग जाएगी। तो ये बहुत अच्छा फीचर है। तो गाइस ये जो नेक्स्ट फीचर है वो है ब्लड इफेक्ट। अगर आप लोग देखोगे बहुत लोगों को क्या है, रेड जो ब्लड का इफेक्ट होता है बहुत लोगों को अच्छा नहीं लगता होगा, अंदर से लगता है कि यार ये तो रियल रेड ब्लड है। तो इसको चेंज कर दिया गया है PUBG MOBILE ने, इसमें एक ऑप्शन कर दिया है, यहाँ पे आप लोग एक रेड ब्लड या फिर ग्रीन ब्लड में आप लोग वो कर सकते हो, आपका जो मन है वो आप लगा सकते हो। अगर आपको इसको चेंज करना है तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाओगे, बेसिक सेटिंग में अगर आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा डैमेज इफेक्ट। यहाँ पे डैमेज इफेक्ट अगर आपको रेड चाहिए आप रेड कर सकते हो, ग्रीन करना है आप लोग ग्रीन कर सकते हो। तो गाइस ये जो नेक्स्ट फीचर है ये पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसको मैं कहता हूँ स्पेक्टेट बैड गाइस। आप लोग कभी मैच खेलते रहते हो और अचानक आपको पता चलता है आप पे गोली आई, कहाँ से आपको नहीं पता, और आप मर जाते हो, आपका गेम खत्म हो जाता है, आपको नहीं पता चलता वो हैकर था, वो उसने वाल हैक किया, कैसे किया। तो अब यहाँ पे आपको एक अच्छा ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है स्पेक्टेट एनिमीज, स्पेक्टेट ओपोनेंट। जिसने आपको मारा आप उसको आप स्पेक्टेट कर सकते हो। इसका ये मेन रीज़न इसको देने का यही है कि अगर आप उसको स्पेक्टेट करते हो, आप लोग देख सकते हो क्या वो हैक कर रहा है। अगर वो हैक कर रहा है तो आप इसको रिपोर्ट कर दो तो उसको पबजी वाले बैन कर देंगे। अगर वो हैक नहीं करता, अगर वो प्रो प्लेयर है तो आप उससे उसका गेम प्ले आप देख कर देख कर सीख सकते हो, आप इससे चैट कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे मैसेज लिखोगे तो उसको मैसेज जाएगा, वो देखेगा। अगर आप यहाँ पे अपना माइक ऑन करते हो तो आप उससे बात भी कर सकते हो। तो गाइस जो नेक्स्ट फीचर है वो है विजुअल चेंजेस। अगर आप लोग देखोगे, अगर आप लोग कभी भी कोई बंदे को मारते हो तो उसका जो ब्लड इफेक्ट है वो बहुत अच्छा आता है। दूर दूर तक अगर आप किसी को शूट करोगे तो उसका ब्लड एकदम स्प्लैश टाइप का होता है, जो बहुत ही अच्छा देखने को लग रहा है। पिछले तरह पिछले जो अपडेट में था उससे तो बहुत काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर यहाँ पे आप देखोगे एक प्रोन का ऑप्शन, प्रोन जब आप होते हो तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जब मैं दौड़ते दौड़ते जाके प्रोन होता हूँ तो इसका भी इफेक्ट, विजुअल इफेक्ट थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो गाइस हमारा जो नेक्स्ट फीचर है, रैदर मैं उसको बोलूँगा एड ऑन, जो हमारा जो कोई कोई ऐसा लोकेशन जो बहुत ही ज़्यादा ओपन होता है वहाँ पे और भी कवर ऐड कर दिया गया है, जैसे कि बिल्डिंग्स और ट्रीज़, जिससे हम लोग कवर ले सकते हैं। अगर आप लोग मिलिट्री बेस जाते हो, अगर वहाँ पे एक आपने देखा होगा ब्रिज के सामने एक बहुत ही ज़्यादा ओपन एरिया होता है जहाँ पे आप लोग एक टर्न लेते हो, तो वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बिल्डिंग्स वगैरह लगा दिया गया है जहाँ पे आप लोग रुक के लूट कर सकते हो, कवर ले सकते हो और वो बहुत ही अच्छा है कैंपर्स लोग के लिए, तो कैंप भी कर सकते हो। तो ये बहुत अच्छा है नए अच्छे अच्छे कवर लगा देने का। तो गाइस हमारा जो टेंथ फीचर है वो है फायर अंडर वाटर। तो गाइस पहले क्या होता था, जब भी एक बंदा पानी के थ्रू आता था तो हम उसको अगर फायर करें और वो बंदा अगर पानी के अंदर डाइव मार गया है तो हम उसको फायर नहीं कर सकते थे, उसको डैमेज नहीं होता। पर ये अपडेट के बाद अगर कोई बंदा पानी के अंदर डाइव मारा हुआ है और अगर आप उसको फायर कर रहे हो तो डैमेज होगा, बट बहुत ही ज़्यादा कम होगा। ये नहीं कि जितना डैमेज होता है उतना ही होगा, बट बहुत ही ज़्यादा लेस डैमेज होगा, पर डैमेज होगा। तो आप लोग ज़रूर मारना अगर वो पानी के अंदर चल रहा है। तो गाइस यही था टेन ऐसे फीचर जो शायद आपको नहीं पता हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारे फीचर है जो जिस पे मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया, आप जाके देख सकते हो, आई बटन में आपको सारा वीडियोस मिल जाएगा। तो गाइस आप बताओ ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर से लाइक कर देना, नहीं अच्छा लगता तो आप डिसलाइक कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे पबजी और बहुत सारी गेम्स के वीडियोस मैं लेके आते रहता हूँ, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके सामने जो बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना, तो जब भी मैं एक वीडियो लेके आऊँगा तो आपको सबसे पहले पता चल जाएगा और आप आके देख भी लोगे। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारी मस्ती के साथ। तो अभी के लिए बाय बाय।
Didn't even get to cross.